सुंदरबन जंगल के अंदर दो बहनें टोनी और टुनटुनी रहा करती थी। टोनी बड़ी थी और टुनटुनी उससे छोटी थी। टोनी हमेशा शहर के लोग, शहर की ज़िंदगी के बारे में सोचा करती थी और सोचती थी कि उनके कितने ऐशो आराम होते हैं। एक दिन टोनी और टुनटुनी अपने घोंसले के पास वाली डाली के ऊपर बैठकर आपस में खेल रहे थे। तभी टोनी उससे बोलती है, अरे टुनटुनी, तुझे पता है शहर के लोगों की ज़िंदगी बहुत ही अच्छी होती है। उनके पास अच्छे अच्छे घर होते हैं, अच्छी अच्छी गाड़ी होती है और उनका खाने पीने का तो बस पूछो ही मत। और एक अपन है जो सारा दिन गांव के अंदर दिहाड़ी मजदूरी करते हैं तो भी हमें उतना अच्छा खाना नहीं मिल पाता। हमारा घर भी टूटा फूटा सा होता है और हमारे पास गाड़ी भी नहीं होती। हमारी ज़िंदगी कोई ज़िंदगी है? तो टुनटुनी बोलती है, अरे दीदी, हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी है। और रही बात शहर के लोगों की, तो शहर के लोगों की ज़िंदगी पूरी की पूरी दिखावे से भरी होती है। उनकी ज़िंदगी बहुत ही खोखली होती है। ना ही उनके पास शुद्ध हवा होती है, ना ही शुद्ध पानी होता है और खाने पीने भी बिल्कुल प्रदूषित होता है। अपने गांव में हर चीज़ शुद्ध मिलती है। हम लोग शुद्ध हवा के अंदर सांस लेते हैं, शुद्ध ठंडा ठंडा पानी पीते हैं और खाने पीने का तो बिल्कुल ही शुद्ध होता है। हमारी ज़िंदगी काफ़ी अच्छी है। तो टोनी बोलती है, अरे टुनटुनी, तुझे नहीं पता, अपने गांव का जो कल्लू है ना, कल्लू कौवा, वो एक साल शहर रहकर आया है और शहर से आने के बाद उसने नदी किनारे अपना गांव के अंदर बहुत अच्छा सा घर बना लिया है। देख उसने कितना पैसा कमाया है शहर में, हम भी शहर चलते हैं, हमारी ज़िंदगी भी अच्छी हो जाएगी। तो टुनटुनी बोलती है, अरे दीदी, वो कल्लू कौवा तो एक नंबर का फेंकू आदमी है, पता नहीं शहर के अंदर वो क्या काम करता है, लेकिन आप उसकी बातों में मत आ जाना, आप उससे दूर ही रहना। लेकिन टोनी के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। वो टुनटुनी से कहती है, अरे टुनटुनी, भले ही वो कोई भी काम करता हो, लेकिन उसने अपना घर बहुत अच्छा बनाया है। और उसके बाद टोनी वहाँ से उड़कर चली जाती है और उड़ते उड़ते वो नदी किनारे दूसरी तरफ कालू कौवे के घर में चली जाती है और वहाँ जाकर उससे बोलती है, अरे कालू, तूने तो बड़ी तरक्की की है यार, एक साल के अंदर ही देख तूने अपना इतना अच्छा घोंसला बना लिया है, जितना कि हमारे तो माँ बाप ने अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदर भी नहीं बना पाए। तूने तो बहुत तरक्की की है यार, तो मुझे भी शहर ले चल यार, मैं भी शहर जाना चाहती हूँ, मैं भी चाहती हूँ कि मेरा भी अच्छा सा घर हो। तो कालू कौवा बोलता है, अरे कोई बात नहीं टुनटुनी, तू एक काम कर, तू भी मेरे साथ शहर चली जाना, लेकिन तेरे घर वाले तो तुझे जाने नहीं देंगे। तो तुम एक काम करना, रात को जब वो सो जाएं तो चुपके से मेरे साथ चलना, हम दोनों यहाँ से शहर चले जाएंगे और मैं तेरा वहाँ पर अच्छे से ख्याल रखूँगा। उसके बाद टुन टोनी उसकी बातों में आ जाती है। कालू कौवा उसे बहला लेता है। रात को जब टोनी के घर वाले सारे लोग सो रहे थे तो टोनी चुपके से घर से बाहर निकल जाती है और कालू कौवे के साथ उड़कर शहर चली जाती है। अब शहर के अंदर कालू कौवा और टोनी चिड़िया दोनों एक साथ साथ रहने लगते हैं और साथ साथ रहते रहते धीरे धीरे उनके बीच में रिश्ता गहरा होने लगता है और उनके बीच में प्यार होने लगता है और प्यार होने के बाद वो दोनों आपस में शादी कर लेते हैं। इस शादी के बारे में वो गांव में भी खबर भेज देते हैं। तो गांव में तो वैसे भी सब लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा थे, वो लोग समझ लेते हैं कि tuni chidiya उनके लिए मर गई।
उसके बाद टोनी चिड़िया उसके कालू कौवे के साथ रहने लगती है। एक दिन टोनी चिड़िया को अपने गांव की याद आने लगी। उसे याद आने लगी कि उसकी माँ भी है, उसका बाप भी है और उसकी एक छोटी बहन भी है। तो उसने उन सबसे मिलने का सोचा और वो तैयार शैयार होकर बिल्कुल आंखों पे चश्मा लगाकर मेकअप करके गांव की तरफ निकल पड़ी। गांव में जाने के बाद जब वो अपने घर पे पहुंची तो देखा कि टुनटुनी खाना पकाने की तैयारी कर रही थी। वो चूल्हे के साथ माथाफोड़ी कर रही थी। ये देखकर टोनी वहां पर बोलती है, अरे टुनटुनी। लेकिन टुनटुनी उसे पहचान नहीं पाती है। वो कहती है, अजी आप कौन हैं और आपको किससे मिलना है? देखिए मेरे माँ बाप अभी घर पे नहीं हैं, आप बाद में आना। तो टोनी बोलती है, अरे मैं टोनी हूँ, तूने मुझे पहचाना नहीं, मैं तेरी बड़ी बहन हूँ। अरे तू मेरे को पहचानेगी भी कैसे, देख मैंने कितना अच्छा मेकअप किया है, अच्छे अच्छे कपड़े पहन रखे हैं, इसलिए तूने मुझे पहचाना नहीं। और देख मेरे क्या ठाट बाट है, और तू बिल्कुल गांव के अंदर वैसी की वैसी ही रह गई, अभी भी चूल्हे के ऊपर माथाफोड़ी कर रही है। तो टुनटुनी बोलती है, अरे पहचानूंगी कैसे, इस मेकअप के कारण तो तू भूतनी लग रही है, अच्छी दिखनी तो बहुत दूर की बात है, ये मेकअप कम किया कर, इस मेकअप के कारण बिल्कुल ही भूतनी की तरह लग रही है, तभी तो मैं तेरे को पहचान नहीं पाई। टोनी टुनटुनी से बोलती है, अरे टुनटुनी वो सब छोड़, तू ये बता तू कैसी है और घर में बाकी सब लोग कैसे हैं, माँ पापा कैसे हैं? तो टुनटुनी बोलती है, अरे दीदी आप पूछो मत, आपने आकर बहुत बड़ी गलती कर दी, मम्मी पापा बाहर गए हुए हैं, अगर वो लोग आ गए ना तो आपकी बहुत ज़्यादा पिटाई करेंगे, वो आपसे बहुत ज़्यादा गुस्सा है, आपका फ़ायदा इसी में है कि आप तुरंत यहाँ से चले जाओ। लेकिन टोनी कहती है, अरे क्या बिगाड़ लेंगे वो लोग मेरा, मैं शहर के अंदर बहुत खुश हूँ, मेरा बहुत अच्छा घर है, वहाँ पर अच्छे अच्छे मैं कपड़े पहनती हूँ, अच्छा अच्छा खाना खाती हूँ, मुझे तुम लोगों की ज़रूरत भी नहीं है, मैं तो बस मुझे थोड़े बहुत याद आ गई इसलिए मैं तुम लोगों से मिलने के लिए चली आई, मुझे क्या पता था तुम लोग इतने नखरे दिखाओगे, अभी भी तुम लोग वैसे के वैसे ही पड़े हो। तभी वहाँ पर उन दोनों के मम्मी पापा आ जाते हैं। उसकी माँ उसे देखते ही बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे आते ही गालियाँ निकालने लगती है कि तूने हमारे परिवार का सत्यानाश कर दिया, तूने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, कहीं तूने हमें मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा, तूने हमारी बहुत बेइज्जती की है। और वो सब लोग उसे बहुत सुनाते हैं। तो टुनटुनी कहती है कि दीदी आप यहाँ से चली जाओ, वरना आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। उसके बाद टोनी वहाँ से वापस चली आती है और मन ही मन सोचती है कि मुझे इन लोगों की ज़रूरत ही नहीं है, ये इन लोगों के बिना भी मेरा बहुत अच्छा चल रहा है, मैं इन लोगों से अब मिलने के लिए कभी नहीं आऊँगी। और टोनी वापस अपने शहर वाले घर में आ जाती है। कुछ दिनों के बाद टोनी की तबीयत खराब होने लगती है। उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। तो वो कालू से कहती है कि कालू मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, मुझे नहीं लगता कि मैं ज़िंदा बचूंगी, मैं चाहती हूँ कि मैं अपने घर वालों से मिल लूँ, तुम प्लीज़ कुछ करो ना, वो लोग तो मुझसे बात भी कर नहीं करना चाहते। कालू कहता है कि तुम फिक्र मत करो टोनी, मैं तेरे लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करता हूँ, मैं काम करता हूँ, मैं डाकिए के हाथ समाचार भिजवा देता हूँ, फिर देखते हैं क्या होता है।
कालू कौवा एक डाकिए के हाथ में समाचार पहुंचा देता है। डाकिया टुनटुनी के घर पर जाता है और वहां पर उनको समाचार दे देता है कि टोनी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। टुनटुनी जब ये सुनती है तो तुरंत भागी भागी अपने शहर चली आती है। वो शहर आने के बाद जैसे ही वो अपनी बहन को देखती है तो टोनी का रोना निकल आता है। टोनी टुनटुनी को कहती है, टुनटुनी मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम लोगों के साथ बहुत बुरा बर्ताव किया। लेकिन टुनटुनी कहती है कि दीदी आप फिक्र मत करो, क्यों बीती बातों को याद करती हो, हम सब लोग हैं ना। देखिए मम्मी पापा ने जैसे ही सुना कि आपकी तबीयत ख़राब है तो उन लोगों ने मुझे तुरंत भेज दिया। वो लोग भी आपसे प्यार करते हैं, लेकिन गुस्सा इसलिए है क्योंकि आपने बिना बताए घर छोड़ दिया और बिना बताए ही शादी कर ली। अरे हम लोग मना थोड़ी करते थे, थोड़ा सा हमें गुस्सा करने का का भी तो अधिकार है, आप हमारी बातें भी समझा कीजिए। उसके बाद टुनटुनी अपनी बहन की बहुत ज़्यादा अच्छे से सेवा करती है और कुछ टाइम के बाद टुन टोनी की तबीयत काफ़ी अच्छी हो जाती है और उसके बाद टुनटुनी वापस अपने गांव लौट आती है, क्योंकि टुनटुनी को तो गांव ही पसंद था। उसके बाद सब लोग आराम से हंसी खुशी रहने लगते हैं। तो दोस्तों आपको कहानी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर कहानी अच्छी लगी हो इस कहानी को लाइक कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा।